अभी तो पूरा बिल्कुल सूखा हुआ है और पत्थर के अलावा मिट्टी कहीं नहीं दिखाई दे रही इसके बीच। फ्लैग उतर गया था यार, मेरा तो दिमाग ख़राब हो गया था कि वहीं से रिटर्न हो जाऊं, लेकिन यार इसको लगा के ही चलूँगा। दुनिया गई भाड़ में और हम आ गए पहाड़ में। हेलो दोस्तों, good morning, welcome to my new blog. तो दोस्तों, जो मैं कल nepal के अंदर एंटर कर गया था और रुका था, यहाँ पे एक गुरुद्वारा है bageshwarimandeer से थोड़ा पीछे, यहाँ पे मैं रुक गया था। और आज फटाफट रेडी तो हो गए, सुबह का सारा कुछ फाइनल करके, और इधर पड़ा है अपना सामान और Cycle. अब भाई सब कुछ इसी पे लोड करना है। तो यार सारा कुछ बांध के हम हो गए बिल्कुल रेडी, और फ्लैग तो यार ऐसे ही लहरेगा हमारा, देखा जाएगा जो कुछ होगा आगे। तो निकलते हैं यहाँ से और मिलते हैं आप लोगों को bageshwarimandeer में। तो यार दोस्तों, अभी हम निकल गए थे गुरुद्वारे से और ज़्यादा दूर नहीं है, बस एक या 2 किलोमीटर आगे है bageshwarimandeer। और यार लग तो रहा है कि मंदिर के पास आ ही गए। यही है क्या? हाँ भाई है तो यही। इसका मेन गेट किधर से है? उधर से हम चलते हैं। गेट तो यहाँ का ऐसा दिखता है और Cycle हमारी यहीं खड़ी हो जाएगी क्योंकि अंदर Cycle ले जाने की कोई व्यवस्था नहीं है। और हम चलते हैं। ओ भाई घूम गया यार, ओहो। और ये मंदिर इधर से ऐसा दिख रहा है, लेकिन जो मेन मंदिर है वो सामने आगे है। अभी चलेंगे वहाँ भी। कितने यार क्यूट क्यूट से बत्तख, और एक नहीं बहुत सारे हैं। इसी सरोवर में सब घूमते होंगे। सरोवर भी काफ़ी बड़ा है। और कुछ इस प्रकार दिखता है यहाँ का मंदिर। ये बीच में सरोवर है, वो सामने मेन मंदिर है और सरोवर के बीच में भी एक मंदिर है। तो यार दोस्तों, इंडिया से nepal में bageshwarimandeer यहाँ पहुँच गए और यहाँ से देखते हैं lumbini के लिए निकलते हैं या कहाँ के लिए निकलते हैं, अभी डिसाइड नहीं है, डिसाइड आगे चल के करेंगे मेन हाईवे पे।
और यहाँ से कुछ ऐसा नज़ारा है यहाँ का। तो यार दोस्तों ये है मंदिर का मेन द्वार, मेन गेट, और दुकानें शुरू हो गई है लगना। और इधर अंदर है मेन गेट, मंदिर है। और यहाँ से इधर सरोवर, अभी मैं दिखा रहा था आप लोगों को उस साइड से, लेकिन अभी आ गया हूँ इस साइड में। India district Bahraich.
किधर से आप? India. Which channel bro?
यहाँ से पहले हमें lumbini जाना, किधर से निकलना पड़ेगा? lumbini
काठमांडू वाली रोड में पड़ता है।
अभी आगे जाना पड़ेगा। जब इससे थोड़ा हवा लगता है ना फिर ये फैलता है। भाई सपोर्ट करने वाले बहुत भैया लोग मिल जाते हैं रास्ते में। और कितने लोग तो इंडिया के ही हैं, अभी कोई ज़्यादा हम अंदर नहीं गए हैं, बस थोड़ा बहुत अंदर आए हैं। तो यार दोस्तों हम आ गए थे कोहलपुर, और यहाँ से lumbini के लिए हमें लेफ्ट लेना है। ये आगे चौक है और यहाँ से अभी 300 शायद 390 किलोमीटर यहाँ से lumbini अभी पड़ेगा हमें। शायद यहाँ पे हमें चाय मिल जाए पीने के लिए, और ये फर्स्ट टाइम होगा जो nepal के अंदर चाय पियेंगे। ये आ गई हमारी गर्मा गर्म चाय, और फिलहाल चाय बिस्किट खाते हैं पीते हैं और इसके बाद निकलते हैं। इधर खड़ी है अपनी शहजादी, और यहाँ से हमें निकल जाना है आगे। तो यार दोस्तों अभी हम, अरे क्या नाम था यार भूल गए। <laughs> lumbini के लिए हम निकल चुके हैं। और इधर का जंगल देख रहे हो, इधर का जंगल ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल <laughs> पिकनिक मनाने वाला, बहुत ही सुनहरा यार, बिल्कुल साफ सफाई जैसा लग रहा है कि डेली इसकी सफाई की जाती हो। तो यार दोस्तों 2 घंटे रेगुलर साइकिलिंग करने के बाद और पहुँचे हैं हम कहाँ। ये जंगल पूरा 57 किलोमीटर, 57 किलोमीटर पूरा लंबा था, जिसमें लगभग 1/3 यानी कि <laughs> 4 भाग में एक भाग बचा है, केवल 3 भाग हमने पूरा कर लिया। और ये देख रहे हो क्या हाल है, अभी तो पूरा बिल्कुल सूखा हुआ है और पत्थर के अलावा मिट्टी कहीं नहीं दिखाई दे रही इसके बीच में।
और इधर सामने दिख रहा है प्यारा सा पहाड़, अभी तो जैसे बिल्कुल उधर कोहरा कोहरा सा है इसलिए साफ दिखाई नहीं दे रहा है। और हमारी हालत कुछ ये हो गई है 2 घंटे बिल्कुल रेगुलर बाइकलिंग करने के बाद। और ये खड़ी अपनी शहजादी, ये भी हमारा साथ नहीं छोड़ती और उम्मीद है कि कभी छोड़ेगी भी नहीं। फ्लैग उतर गया था यार, मेरा तो दिमाग ख़राब हो गया था कि वहीं से रिटर्न हो जाऊं, लेकिन यार इसको लगा के ही चलूँगा जहां भी जाऊं। आज तो पूरी तरह से वाट लग गई, क्योंकि दुनिया गई भाड़ में और हम आ गए पहाड़ में। जो चढ़ाते चढ़ाते मेरी हालत ख़राब हुई है ना, बता नहीं सकता। वाट लग गई है इतनी ऊंचाई पे चढ़ाने पे, और हमको लग रहा है कि उतना ही अब नीचे जा रहे हैं। ओहो सुकून यार, अब पता लग रहा है कि ये है सुकून। और चढ़ाने में जो हमारी वाट लगी है ना, वो सुकून का बाप था, लेकिन अब उतना ही नीचे जाने में ओहो हो यार बड़े मजा आ रहा है। वास्तव में यार nepal घूमने वाली जगह है। आगे गांव अब कितना दूर पड़ेगा?
6 किलोमीटर।
6 किलोमीटर। क्या बोल रहे हैं, क्या बोल रहे बाबू?
कहाँ चलेगा भैया?
मैं जा रहा हूँ काठमांडू।
काठमाडौँ जा रहा हूँ। Cycle में?
हाँ Cycle में, यूपी bahraich India.
कहाँ से आए? यात्रा?
हाँ घूमने जा रहे हैं। Bye bye.